भुलाया नहीं जा सकता जलिया वाले हत्याकांड के उस नर्संगहार को हिंदुस्तानियों के खून से सनी मिट्टी और कूए के सुहे लाल पानी से भरे वैसी डायर के आहार को वहीं कुछ क्रांतिकारियों ने ये मिट्टी मुठी भर देह पर लगाई तो कुछ ने मुठी भर पुन्य अस्थान पर रख ये सौगंद खाई अब चाहे अंबर भी धर्ती पर आ जाए बदला लेकर ही सांस लेंगे क्योंकि भारत को आजाद मुल्क बनाने की थी यह लड़ाई जी हाँ दोस्तों सन 1919 में हुए चलिया वाला बाग हत्याकांड जिसमें जनरल डायर ने निहत्थे और निर्दोश लोगों पर गोलियां चलवाई और इसमें सेंकडों लोगों की शहादत उन बंदूग की गोलियों पर अपना नाम दर्ज करा गई आज भी उन गोलियों के निशान जिन्दा हैं आज भी उस कुएं का पानी लाल है और आज भी सहादत के निशान अभी भी हमारी आत्मा पर हैं जो कभी नहीं मिट सकेंगे आज शमस्त आएमसी परिवार उन सभी शहीदों को सरधधन्जली अर्पित करता है शहीदों के इस कर्ज को तो अदा नहीं किया जा सकता लेकिन देश के इस गौरब को कायम रखने के लिए आएमसी परिवार हमेशा हर मुश्किल समय में देश के साथ खड़ा है और हमेशा अपना योगदान देश की स्वास्त और सुरक्षा में देता रहेगा जैहिंद गुड़ आएमसी